Hello everyone, Desi cooking with Ekta में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं एकता आज आप सबके लिए लेकर आई हूँ चिकन कड़ी की रेसिपी, जो कि बिल्कुल यूपी बिहार में जैसे बनाई जाती है ना, बिल्कुल वैसे बनकर तैयार होगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की मज़ेदार रेसिपी। चिकन कड़ी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक बाउल में धनिया पाउडर लिया है, जो कि मैंने चार बड़े चम्मच धनिया पाउडर का यूज़ किया है यहाँ पर। साथ ही में मैंने यहाँ पर आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर डाला है और एक बड़ा चम्मच जीरा पाउडर का ले लिया है और आधा चम्मच मैं इसमें गरम मसाला ऐड करूँगी। साथ में मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला है। आप जितना चिकन ले रहे हैं उसके टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें नमक यूज़ करिए। मैंने इसमें नमक अच्छे से डाला है टेस्ट के अकॉर्डिंग और इसके साथ मैंने इसमें हल्दी डेढ़ बड़े चम्मच हल्दी लिया है। यहाँ पर मैंने आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का यूज़ किया है, जो कि तीखी वाली लाल मिर्च है। और साथ में मैंने यहाँ पर एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ कर रही हूँ, जिससे हमारा मसाले में कलर बहुत अच्छा आएगा और जो टेस्ट होगा वो भी इन्हेंस होकर आएगा। इसके बाद मैंने इसमें एक बड़ा चम्मच चिकन मसाला का यूज़ किया है, जो कि आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगा। और फिर इसके बाद मैंने इसमें एक से दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है और इन सबको डालकर थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसे एक अच्छा घोल बना लेंगे। हमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करना है और इसे अच्छे से मिला करके एक अच्छा पेस्ट बना लेना है। हमारी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, लम्स वगैरह नहीं रहने चाहिए। और अगर आप कभी भी सूखा मसाला यूज़ कर रहे हैं तो आप इस तरह से अगर उसे पानी में भिगो कर दो मिनट, तीन मिनट छोड़ दोगे तो उसका टेस्ट अलग ही आता है। मसाले बिल्कुल ताज़े हो जाते हैं, फ्रेश हो जाते हैं और उसका टेस्ट जो है वो बहुत बढ़ जाता है। तो अब हम आगे कढ़ाई को गरम करेंगे गैस पर और वापस से हमने इसमें तीन से चार बड़े चम्मच सरसों तेल का यूज़ किया है। आप अगर रिफाइन में चिकन बनाना पसंद करते हो तो आप डाल सकते हो, बट मैंने यहाँ पर रिफाइन ऑयल के बजाय सरसों तेल का यूज़ किया है। मैं इसमें कुछ खड़े मसाले ऐड करूँगी। पर तेल भी हमारा अच्छे से गर्म हो गया है तो अब मैंने इसमें आधा चम्मच जीरा का यूज़ किया है। साथ में मैंने दो से तीन तेज़पत्ते को इस तरह से तोड़ कर डाला है। अब मैं इसमें चार से पाँच लौंग डालूँगी, तीन से चार हरी इलायची, एक बड़ी इलायची और एक इंच दालचीनी का डाल करके इसे मिक्स कर लूँगी और साथ में मैंने दो से तीन लाल मिर्च का यूज़ किया है। मसाले डालकर हम इसे पाँच से छः सेकंड तक ऐसे बस मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पर एक के जी चिकन लिया है, उसके अकॉर्डिंग मैंने आठ से नौ मीडियम साइज़ के प्याज को लंबे स्लाइस में काट लिया है। ये देखिए, अब हम इसमें प्याज डाल देंगे और प्याज डाल करके हमें इसे गोल्डन, बिल्कुल गोल्डन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। मीडियम फ्लेम पर हमें इसे गोल्डन ब्राउन कर लेना है अच्छे से। ये देखिए मैंने यहाँ पर गोल्डन ब्राउन कर लिया है।
इस स्टेज पे जो हमने मसालों का पेस्ट बनाकर तैयार किया था ना, वो उसमें हम डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसके अलावा हमें अभी कोई भी मसाला इसमें यूज़ नहीं करना है। इसे हमें अच्छे से फ्राई करना है मसाले मिलाते हुए। इसे हमें ढक करके दो से तीन मिनट ढक के पकाना है। यहाँ पर मसाले को फ्राई करते हुए दो से तीन मिनट हो गया है। अब मैंने एक छोटा साइज़ का टमाटर ऐसे लंबे में काट करके इसमें ऐड किया है। दोस्तों, अब हमें इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है। हम पानी नहीं डालेंगे। टमाटर से जो हमारा पानी आएगा, हमें उससे ही इसे अच्छे से फ्राई करना है। और जो हमारा प्याज अभी दिख रहा है, वो इस तरह से हम काटते हुए फ्राई करेंगे कि पूरा पेस्ट हो जाए, अच्छे से मिल जाए। हुए हमने अच्छे से पका लिया। ये देखिए, यहाँ पर हमारा पेस्ट अच्छा बन के तैयार हो गया। मसाले भी पक गए हैं और मसाला अच्छे से मिक्स हो गया है। बहुत अच्छी खुशबू आने लगी है इसमें से फ्राई मसालों की। हमें यहाँ पर प्याज और मसालों को पकाने में 10 से 15 मिनट का टाइम लग जाता है। तो अभी हमारा मसाला पककर तैयार हो गया है। अब हम इसमें चिकन के पीसेस ऐड करेंगे। ये मैंने यहाँ पर चिकन के पीसेस डालकर इसे अच्छे से मिला लिया है। और वापस हम इसे अच्छे से मिक्स करते हुए, मिलाते हुए इसे वापस ढककर हमें पकाना है। हम इसमें पानी का यूज़ नहीं कर रहे हैं। अभी हमें पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं डालना है। चिकन से ही जो हमारा पानी निकलेगा वो उससे हमारा चिकन भी पककर तैयार होगा और मसाले भी पककर तैयार हो जाएँगे। यहाँ पर मैंने सारे चिकन के पीसेस को डाल दिए मसालों में और अब इसे अच्छे से मिला ले रही हूँ। मिलाते हुए हमें इसे ढक कर के पकाना है। गाइस हमें इसे 75 परसेंट तक इसी तरह से फ्राई करते हुए कुक कर लेना है। दो मिनट हो गया, मैंने वापस दो मिनट के बाद देखिए, दो से तीन मिनट मैंने पकाया है इसे। गैस का फ्लेम हमारा स्लो है, बिल्कुल स्लो पर रखा है और इसी तरह से हमें बार बार ढक करके पका लेना है, जब तक हमारा इस तरह से तेल बाहर हमें दिखाई ना देने लगे। ये देखिए, तेल किस तरह से बाहर आ गया है। वापस से हम इसे ढकेंगे और वापस से हम इसे ऐसे ही पकाएँगे। वापस तीन मिनट के बाद हम इसे चेक करेंगे। एक बार फिर से अच्छे से मिला करके वापस से हम इसे ढक देंगे। फिर से हम इसका ढक्कन हटाएँगे और ये देखिए हमारा किस तरह से ये पककर तैयार हो गया है। तेल भी ऊपर दिख रहा है और ये इसके पानी से ही तैयार हुआ है। इसमें मैंने ऊपर से कोई भी पानी ऐड नहीं किया है। ये 75 परसेंट यहाँ पर कुक हो चुका है। तो अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। हमें इसमें ठंडा पानी बिल्कुल नहीं डालना है। हम इसमें गर्म पानी डालेंगे। हम दो ग्लास मैंने इसमें गर्म पानी ऐड किया है और गर्म पानी डालकर मैं इसे अच्छे से मिला ले रही हूँ। और मिलाने के बाद मैंने इसे पाँच से दस मिनट ढककर पकाया है। और गाइज़ अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स करिए कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी।
और यहाँ पर मेरा चिकन बनकर तैयार हो गया है। मैंने इसमें बारीक कटा हुआ धनिया का पत्ता ऐड किया है और इसे अब मैं अच्छे से मिला लूँगी और मिलाकर गर्मा गर्म सर्व करूँगी चावल या रोटी के साथ। आप इसे जैसा खाना पसंद करते हो, आप वैसा गर्मा गर्म चिकन एंजॉय कीजिए और प्लीज़ मेरी रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत टेस्टी है, बहुत यम्मी है। Thanks for watching.